अगर आप भी वहिकल्स पर चमकीले और ज्यादा रोशनी वाले फैंसी हेडलाइट्स यूज करते हैं तो साफदान हो जाईए वरना आपके खिलाब कानुनी कारवाई हो सकती हैं करनाटका ड्राफिक और रोड सेफटी ADGP आलोकुमार ने बताया ग्लैरिंग और डैसलिंग यानि चमकीले और ज्यादा रोशनी वाले हेडलाइट्स यूज करने वालों के खिलाब फैस जुलाई से कारवाई शुरू की गई हैं और सेंटरल वहिकल रूल्स के मुताबिक इंडियन मोटर्स वहिकल एक्ट अंडर 77 के तहर चमकीले और ज्यादा रोशनी वाले हेडलाइट्स यूज करना गयर कानुनी हैं और पिछले तीन दिनों में ADGP आलो कुमार के हिदायत पर कुल 3700 से ज्यादा केसस बुक किये गए हैं अलो कुमार ने बताया चमकीले ज्यादा रोशनी वाले और फैंसी हेडलाइट्स यूज करने की वज़ा से करनाटका में एक्सिडेंट केसस में बड़ोतरी हो रही है और कई लोगों की जान चली गई हैं अगर आप भी चमकीले और ज्यादा रोशनी वाले हेडलाइट्स यूज करते हैं तो बदल वाले वरना आपके खिलाब भी कानूनी कारवाई हो सकती हैं करनाटका में बैंगलूर मैंगलूर के अलावा दीगर कई जगाहों पर तीन दुनों में 3700 से जादा केसस बुक किये गए हैं और आगे भी इसी तरह कारवाई जारी हैं और कुछ लोग सोचल मीडिया के जरिये फैंसी चमकीले और ज्यादा रौशनी वाले हैडलाइट्स बेशने वाली दुकानों के खिलाब भी एक्शन लेने का मुतालिबा कर रहे हैं इस इसूपर ADGP आलोकुमार ने क्या कहा आप इस वीडियो में सुन सकते हैं अ द्धा एक्शन देशी हैं क्या देशनाओ वाले एक्शन य्याद और का रहे पिलाप उने द्धा हैं अच्छत सकते हैं एंगर्टी ने बोटे से लिड बोल रखंग जवस की आता करता में स्थाख़ टिस्टी चारवारर गांगर का ड्लार मान एंगर्टी ने रहा है किबूचानि करता थावर को अब भालारी पना चारवार गार इंग कार्वार अना ढारी झाला था भूल कि अग ज्यसी ने पर ready to comply with our directions then we are going to book the cases also 3,700 cases more than 3,700 cases first day on 1st of July it is 996 second day it is 1518 and 3rd of July it is 1189 so in total it comes more than 3,700 no like when we compare to 2019 2020 and so 2021 was COVID years so we won't take into account compared to 2022 definitely 2023 there was increase of around 3% in 2022 the total number of deaths was 11,702 and 2023 the total number of death was 12,327 but now on 1st July we have taken count of this year so luckily with the efforts of power officers and men now in this year 5940 deaths have taken place till 30th of June in the same corresponding period last year 6370 people they had lost life in road accidents so now there is a decline of 6.75% like this is not a very big achievement but at least I can say that we have bucked the trend of going upwards because number of vehicles that is increasing every day the number of like the population is increasing so naturally everywhere in the country the number of accidents like road accidents and number of deaths that is increasing so now Karnataka we are glad to share this thing that somehow though it is a small step we are bucking the trend and we are like the number of deaths due to accidents that is decreasing this video presented by Manur Multi Specialty Hospital highly qualified and well experienced doctors team for emergency and trauma care 24 into 7 at Bale Hill Circle Ring Road Gulbalga